प्यारे बच्चों, कक्षा दस के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत भूगोल विषय में दूसरा पाठ वन एवं वन्य जीव संसाधन के अंतर्गत आज इस वीडियो में आप भारत में वन और वन्य जीवन का संरक्षण तथा बाघ परियोजना का अध्ययन करेंगे। तो देखिए, भारत में वन और वन्य जीवन का संरक्षण। वन्य जीवन और वनों में तीव्र गति से हो रहे विनाश के कारण इनका संरक्षण बहुत आवश्यक हो गया है, परंतु हमें वनों और वन्य जीवन का संरक्षण करना आवश्यक क्यों है? संरक्षण में पारिस्थितिकी विविधता बनी रहती है तथा हमारे जीवन सांध्य संसाधन जल, वायु और मृदा बने रहते हैं। यह विभिन्न जातियों में अच्छे जनन के लिए वनस्पति और पशुओं में आनुवंशिकता विविधता को भी संरक्षित करती है। उदाहरणार्थ, हम कृषि क्षेत्र में अभी भी पारंपरिक फसलों पर निर्भर हैं। जलीय जैव विविधता विविधता सामान्य रूप से मछली पालन बनाए रखने पर निर्भर है। पर्यावरण संरक्षकों ने राष्ट्रीय वन्य जीवन सुरक्षा कार्यक्रम की सन 1960 से 1970 के दशकों से दशकों में प्रबल मांग की। भारतीय वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम सन 1972 में लागू किया गया, जिसमें वन्य जीवों के आवास रक्षण के अनेक प्रावधान शामिल थे। संपूर्ण भारत में रक्षित रक्षित जातियों की सूची भी प्रकाशित की गई। इस कार्यक्रम के तहत बची हुई संकटग्रस्त जातियों के बचाव पर, शिकार प्रतिबंधन पर, वन्यजीव आवासों का कानूनी संरक्षण तथा जंगली जीवों के व्यापार पर रोक लगाने आदि पर अधिक जोर दिया गया। इसके पश्चात केंद्रीय सरकार व कई राज्य सरकारों ने राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव पशु विहार स्थापित किए, जिनके बारे में आप पहले ही अध्ययन कर चुके हैं।
इसके साथ ही केंद्रीय सरकार ने कई परियोजनाओं की भी घोषणा की, जिनका उद्देश्य गंभीर संकट में पड़े कुछ विशेष वन प्राणियों को रक्षण प्रदान करना था। इन प्राणियों में बाघ, कश्मीरी हिरण तथा हंगुल, एक सींग वाला गैंडा, एशियाई शेर, तीन प्रकार के मगरमच्छ और अन्य प्राणी सम्मिलित हैं। इसके अलावा कुछ समय पहले भारतीय हाथी, काला हिरण, चिंकारा, भारतीय गोडावन और हिम तेंदुओं आदि के शिकार और व्यापार पर संपूर्ण अथवा आंशिक प्रतिबंध लगाकर कानूनी रक्षण दिया है। वर्तमान समय में संरक्षण परियोजनाएँ जैव विविधताओं पर केंद्रित होती हैं, न कि इनके विभिन्न घटकों पर। संरक्षण की विभिन्न परियोजनाओं के लिए गहनता से खोज की जा रही है। वन्य जीव अधिनियम सन 1980 और 1986 के अनुसार सैकड़ों तितलियों, पतंगों, भृंगों और एक ड्रैगन फ्लाई को भी संरक्षित जातियों में सम्मिलित किया गया है। इसलिए संरक्षण नियोजन में कीटों को भी महत्व दिया गया है, दिया, कीटों को भी महत्व मिल रहा है। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में पादपों की भी छह जातियाँ प्रथम बार इस सूची में शामिल की गईं। आगे देखिए, बाघ परियोजना। वन्य जीवन संरचना में बाघ एक महत्वपूर्ण जंगली जाति है। सन 1973 में अधिकारियों ने पाया कि देश में 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में बाघों की अनुमानित संख्या पचपन हजार से घटकर मात्र एक हजार आठ सौ सत्ताईस रह गई थी। बाघों को मारकर उनको व्यापार के लिए चोरी करना, आवासीय स्थलों का कम होना, भोजन के लिए आवश्यक जंगली उपजातियों की संख्या कम होना और जनसंख्या में वृद्धि बाघों की घटती संख्या के मुख्य कारण थे।
बाघों की खाल का व्यापार और उनकी हड्डियों का एशियाई देशों में परंपरागत औषधियों में प्रयोग के कारण यह जाति विलुप्त होने के कगार पर पहुंच गई थी। विश्व में भारत और नेपाल बाघों को आवास उपलब्ध कराते हैं। अतः ये देश ही शिकार, चोरी और गैरकानूनी व्यापार करने वालों के मुख्य निशाने पर हैं। प्रोजेक्ट टाइगर विश्व की बेहतरीन वन्य जीव परियोजनाओं में से एक है तथा इसकी शुरुआत सन 1973 में हुई। प्रारंभ में इसमें बहुत अधिक सफलता प्राप्त हुई क्योंकि बाघों की संख्या बढ़कर सन 1985 में 4002 और सन उन्नीस सौ नवासी में 4334 हो गई थी। परंतु सन उन्नीस सौ तिरानवे में इनकी संख्या घटकर 3600 तक पहुंच गई थी। वर्तमान में भारत में बत्तीस हजार एक सौ सैंतीस दशमलव एक चार वर्ग किलोमीटर पर फैले हुए उनतालीस बाघ रिजर्व हैं। उत्तराखंड में कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, पश्चिम बंगाल में सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान, मध्य प्रदेश में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान में सरिस्का वन्यजीव पशु विहार, असम में मानस बाघ रिजर्व और केरल में पेरियार बाघ रिजर्व भारत में बाघ संरक्षण परियोजनाओं के उदाहरण हैं। बाघ संरक्षण रिजर्व मात्र एक संकटग्रस्त जाति के उदाहरण हैं। बाघ संरक्षण रिजर्व मात्र एक संकटग्रस्त जाति को बचाने का प्रयास नहीं है, बल्कि इसका उद्देश्य बहुत बड़े आकार के जैव क्रांति का संरक्षण करना भी है। तो प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में इतना ही। सभी विद्यार्थी भारत में वन और वन्य जीव का जीवन का संरक्षण तथा बाघ परियोजना को अपने शब्दों में लिखकर होमवर्क वाले ग्रुप पर अवश्य डालें। धन्यवाद।